प्रस्तावना आदत इलाज वो वैज्ञानिकों की पसंदीदा प्रतिभागी थीं। लिसा एलर, उसकी फ़ाइल के अनुसार, चौंतीस साल की थी। उसने 16 साल की उम्र में धूम्रपान और शराब पीना शुरू कर दिया था और जीवन भर मोटापे से जूझती रही। एक बिंदु पर, उसके मध्य बिसवां दशा में, संग्रह एजेंसियाँ कर्ज में दस हज़ार डॉलर की वसूली के लिए परेशान कर रही थीं। एक पुराने रिज्यूमे ने उसकी सबसे लंबी नौकरी को एक साल से भी कम समय तक चलने वाली नौकरी के रूप में सूचीबद्ध किया। हालाँकि, आज शोधकर्ताओं के सामने महिला दुबली और जीवंत थी, एक धावक के टोंड पैरों के साथ। वो अपने चार्ट में तस्वीरों से एक दशक छोटी लग रही थी और जैसे वो कमरे में किसी को भी व्यायाम कर सकती थी। उसकी फ़ाइल में सबसे हालिया रिपोर्ट के अनुसार, लिसा पर कोई बकाया ऋण नहीं था, उसने शराब नहीं पी थी और एक ग्राफिक डिज़ाइन फर्म में अपने उनतीसवें महीने में थी। आपकी आखिरी सिगरेट कब से? चिकित्सकों में से एक ने पूछा। सवालों की सूची शुरू करते हुए लिसा ने हर बार जवाब दिया जब वो बेथेस्डा, मैरीलैंड के बाहर इस प्रयोगशाला में आई। लगभग चार साल, उसने कहा। और मैंने तब से साठ पाउंड खो दिए हैं और एक मैराथन दौड़ा है। उसने मास्टर डिग्री भी शुरू की और एक घर खरीदा। यह एक घटनापूर्ण खिंचाव था। कमरे के वैज्ञानिकों में न्यूरोलॉजिस्ट, मनोवैज्ञानिक, आनुवंशिकीविद और एक समाजशास्त्री शामिल थे। पिछले तीन वर्षों से नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ से फंडिंग के साथ उन्होंने लिसा और दो दर्जन से अधिक अन्य पूर्व धूम्रपान करने वालों, पुराने ओवेटर समस्या पीने वाले, जुनूनी दुकानदारों और अन्य विनाशकारी आदतों वाले लोगों को पीटा और उकसाया था। सभी प्रतिभागियों में एक बात समान थी। उन्होंने अपेक्षाकृत कम समय में अपने जीवन का पुनर्निर्माण किया था। समय शोधकर्ता यह समझना चाहते थे कि कैसे, इसलिए उन्होंने विषयों के महत्वपूर्ण संकेतों को मापा। उनके दैनिक दिनचर्या को देखने के लिए उनके घरों के अंदर वीडियो कैमरे स्थापित किए, उनके डीएनए के अनुक्रमित हिस्से, और ऐसी तकनीकों के साथ जो उन्हें वास्तविक समय में लोगों की खोपड़ी के अंदर झांकने की अनुमति देते थे। रक्त और विद्युत आवेगों के प्रवाह के रूप में देखा जाता था उनके दिमाग में जब वे सिगरेट के धुएँ और भव्य भोजन जैसे प्रलोभनों के संपर्क में थे। शोधकर्ताओं का लक्ष्य यह पता लगाना था कि कैसे आदतें न्यूरोलॉजिकल स्तर पर काम करती हैं और उन्हें बदलने के लिए क्या करना पड़ता है। मुझे पता है कि आपने यह कहानी एक दर्जन बार सुनाई है, डॉक्टर ने लिसा से कहा। लेकिन मेरे कुछ सहयोगियों ने इसे केवल सेकंड हैंड सुना है। क्या आप फिर से यह बताना चाहेंगे कि आपने सिगरेट कैसे छोड़ी?
जरूर, लिसा ने कहा। यह काहिरा में शुरू हुआ, छुट्टी एक जल्दबाजी में लिया गया निर्णय था। उसने समझाया, कुछ महीने पहले उसका पति काम से घर आया था और उसने घोषणा की कि वो उसे छोड़ रहा है क्योंकि वो दूसरी महिला से प्यार करता है। लिसा को विश्वासघात को संसाधित करने और इस तथ्य को अवशोषित करने में कुछ समय लगा कि वो वास्तव में तलाक ले रही थी। शोक का दौर था। फिर उस पर जुनूनी जासूसी करने का दौर था, शहर के चारों ओर अपनी नई प्रेमिका का पीछा करते हुए। आधी रात के बाद उसे फोन करके फांसी लगा ली। फिर शाम थी, लिसा प्रेमिका के घर पर दिखाई दी, नशे में। उसके दरवाजे पर जोर से चिल्ला रही थी और चिल्ला रही थी कि वो कोंडो को जलाने जा रही है। यह मेरे लिए एक अच्छा समय नहीं था, लिसा ने कहा। मैं हमेशा पिरामिड देखना चाहता था और मेरे क्रेडिट कार्ड अभी तक अधिकतम नहीं हुए थे, इसलिए। काहिरा में अपनी पहली सुबह, लिसा भोर में पास की एक मस्जिद से प्रार्थना करने के आह्वान की आवाज से उठी। यह उसके होटल के कमरे के अंदर काला था, आधी अंधी और जेट लैग्ड। वो एक सिगरेट के लिए पहुंची। वो इतनी भटकी हुई थी कि उसे तब तक एहसास नहीं हुआ जब तक कि उसे जलते हुए प्लास्टिक की गंध नहीं आती कि वो एक कलम जलाने की कोशिश कर रही थी। मालबोरो की नहीं। उसने पिछले चार महीने रोते हुए, अधिक खाने, सोने में असमर्थता और शर्म, असहाय, उदास और क्रोधित महसूस करते हुए एक ही बार में बिताए थे। बिस्तर पर लेटे लेटे वो टूट गई। यह उदासी की इस लहर की तरह था, उसने कहा। मुझे लगा जैसे मैं जो कुछ भी चाहता था वो सब कुछ टूट गया था। मैं ठीक से धूम्रपान भी नहीं कर सकता था। और फिर मैंने अपने पूर्व पति के बारे में सोचना शुरू कर दिया। और जब मैं वापस आ गया तो दूसरी नौकरी ढूंढना कितना मुश्किल होगा। और मैं कितना था इससे नफरत करने जा रहा हूँ और मैं हर समय कितना अस्वस्थ महसूस करता हूँ। मैं उठा और एक पानी का जग खटखटाया और वो फर्श पर बिखर गया, और मैं और भी जोर से रोने लगा। मैं हताश महसूस कर रहा था, जैसे मुझे कुछ बदलना था, कम से कम एक चीज जिसे मैं नियंत्रित कर सकता था। वो नहा धोकर होटल से निकल गई। जैसे ही वो एक टैक्सी में काहिरा की उबड़ खाबड़ सड़कों से गुजरी और फिर स्फिंक्स गीजा के पिरामिडों और उनके चारों ओर विशाल, अंतहीन रेगिस्तान की ओर जाने वाली गंदगी वाली सड़कों पर एक संक्षिप्त क्षण के लिए उसकी आत्मदया ने रास्ता दिया। उसे अपने जीवन में एक लक्ष्य की जरूरत थी। उसने सोचा, काम करने के लिए कुछ। इसलिए उसने टैक्सी में बैठकर फैसला किया कि वो मिस्र वापस आएगी और रेगिस्तान से होकर यात्रा करेगी। यह एक पागल विचार था, लिसा जानती थी। वो आकार से बाहर थी, अधिक वजन वाली। बैंक में पैसे नहीं थे। वो उस रेगिस्तान का नाम नहीं जानती थी जिसे वो देख रही थी या यदि ऐसी यात्रा संभव थी। हालांकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। उसे ध्यान केंद्रित करने के लिए कुछ चाहिए था। लिसा ने फैसला किया कि वो तैयारी के लिए खुद को एक साल देगी और इस तरह के अभियान से बचने के लिए वो निश्चित थी कि उसे बलिदान देना होगा। विशेष रूप से उसे धूम्रपान छोड़ना होगा। जब लिसा ने आखिरकार 11 महीने बाद रेगिस्तान में अपना रास्ता बनाया, आधा दर्जन अन्य लोगों के साथ एक वातानुकूलित और मोटर चालित दौरे में, आपको याद है, कारवां इतना पानी, भोजन, तंबू, नक्शे, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम और दो तरफा रेडियो जो सिगरेट के एक कार्टन में फेंकने से बहुत फर्क नहीं पड़ता। लेकिन टैक्सी में लिसा को यह नहीं पता था और प्रयोगशाला में वैज्ञानिकों के लिए उसके ट्रैक का विवरण प्रासंगिक नहीं था, क्योंकि कारणों के लिए वे अभी समझने लगे थे कि काहिरा में उस दिन लिसा की धारणा में एक छोटा सा बदलाव, यह विश्वास कि उसे अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए धूम्रपान छोड़ना पड़ा था, ने उन परिवर्तनों की एक श्रृंखला को छुआ था जो अंततः सभी तक फैल जाएंगे उसके जीवन का हिस्सा। अगले छह महीनों में वो जॉगिंग के साथ धूम्रपान को बदल देगी और बदले में उसने कैसे खाया, काम किया, सोया, पैसे बचाया, अपने कार्य दिवस निर्धारित किए, भविष्य के लिए योजना बनाई और इसी तरह। वो हाफ मैराथन दौड़ना शुरू कर देती और फिर एक मैराथन, स्कूल वापस जाती, एक घर खरीदती और सगाई करती। आखिरकार उसे वैज्ञानिकों में भर्ती कर लिया गया। अध्ययन और जब शोधकर्ताओं ने लिसा के मस्तिष्क की छवियों की जांच शुरू की तो उन्होंने कुछ उल्लेखनीय देखा। तंत्रिका संबंधी पैटर्न का एक सेट उसकी पुरानी आदतें नए पैटर्न द्वारा ओवरराइड की गई थीं। वे अभी भी उसके पुराने व्यवहारों की तंत्रिका गतिविधि देख सकते थे, लेकिन उन आवेगों को नए आग्रहों से बाहर कर दिया गया था। जैसे जैसे लिसा की आदतें बदलती गईं, वैसे वैसे उनका दिमाग भी बदलता गया। यह काहिरा की यात्रा नहीं थी जिसके कारण बदलाव हुआ था, वैज्ञानिक आश्वस्त थे।
या तलाक या रेगिस्तानी ट्रैक। यह था कि लिसा ने पहले सिर्फ एक आदत धूम्रपान को बदलने पर ध्यान केंद्रित किया था। अध्ययन में सभी एक समान प्रक्रिया से गुजरे थे, एक पैटर्न पर ध्यान केंद्रित करके, जिसे कीस्टोन आदत के रूप में जाना जाता है। लिसा ने खुद को सिखाया था कि कैसे अपने जीवन में अन्य दिनचर्या को फिर से शुरू करना है। यह केवल ऐसे व्यक्ति नहीं हैं जो इस तरह की पारियों में सक्षम हैं। जब कंपनियां बदलती आदतों पर ध्यान केंद्रित करती हैं, तो पूरे संगठन बदल सकते हैं। Procter Gamble, Starbucks, Alcoa और टारगेट जैसी फर्मों ने काम कैसे किया जाता है, कर्मचारी कैसे संवाद करते हैं और ग्राहकों को इसे महसूस किए बिना लोगों के खरीदारी करने के तरीके को प्रभावित करने के लिए इस अंतर्दृष्टि को जब्त कर लिया है। मैं आपको आपके सबसे हाल के स्कैन में से एक दिखाना चाहता हूँ, एक शोधकर्ता ने लिसा को उसकी परीक्षा के अंत में बताया। उसने कंप्यूटर स्क्रीन पर एक तस्वीर खींची जिसमें उसके सिर के अंदर से चित्र दिखाई दे रहे थे। जब आप भोजन देखते हैं तो ये क्षेत्र, उसने अपने मस्तिष्क के केंद्र के पास एक जगह की ओर इशारा किया, जो लालसा और भूख से जुड़े हैं, अभी भी सक्रिय हैं। आपका मस्तिष्क अभी भी ऐसे आग्रह पैदा करता है जिससे आप अधिक खा गए। हालांकि इस क्षेत्र में नई गतिविधि है। उसने अपने माथे के निकटतम क्षेत्र की ओर इशारा किया, जहां हम मानते हैं कि व्यवहार अवरोध और आत्म अनुशासन शुरू होता है। हर बार जब आप अंदर आते हैं तो वो गतिविधि अधिक स्पष्ट हो जाती है। लिसा वैज्ञानिकों की पसंदीदा प्रतिभागी थी क्योंकि उसके मस्तिष्क स्कैन इतने सम्मोहक थे। इसलिए एक नक्शा बनाने में उपयोगी थे जहां व्यवहार पैटर्न आदतें हमारे दिमाग में रहती हैं। आप हमें यह समझने में मदद कर रहे हैं कि कैसे एक निर्णय एक स्वचालित व्यवहार बन जाता है, डॉक्टर ने उसे बताया। कमरे में सभी को ऐसा लग रहा था कि वे किसी महत्वपूर्ण चीज की कगार पर हैं। और वे थे। मैं आज सुबह जब आप उठे तो आपने सबसे पहले क्या किया? क्या आप शॉवर में कूदे थे, अपना ईमेल चेक किया था, या किचन काउंटर से डोनट लिया था? क्या आपने तौलिए से पहले या बाद में अपने दांत ब्रश किए थे? पहले बाएं या दाएं जूता बांध? दरवाजे से बाहर निकलते समय आपने अपने बच्चों से क्या कहा? आपने काम करने के लिए किस मार्ग से ड्राइव किया? जब आप अपने डेस्क पर पहुंचे, तो क्या आपने ईमेल के साथ डील की, किसी सहकर्मी के साथ चैट की?
या मेमो लिखने में कूद पड़े? दोपहर के भोजन के लिए सलाद या हैमबर्गर? जब आप घर पहुँचे तो क्या आपने अपने स्नीकर्स पहने और दौड़ने के लिए गए, या टीवी के सामने अपने आप को एक पेय डाला और रात का खाना खाया? विलियम जेम्स ने अठारह सौ बानवे में लिखा था, हमारा पूरा जीवन, जहाँ तक निश्चित रूप है, लेकिन आदतों का एक समूह है। हम हर दिन जो विकल्प चुनते हैं, वे सोच समझकर निर्णय लेने के उत्पादों की तरह लग सकते हैं। लेकिन वे नहीं हैं। वे आदतें हैं, और यद्यपि प्रत्येक आदत का अपने आप में अपेक्षाकृत कम अर्थ होता है, समय के साथ हम जो भोजन ऑर्डर करते हैं, जो हम हर रात अपने बच्चों से कहते हैं, चाहे हम बचत करें या खर्च करें, हम कितनी बार व्यायाम करते हैं, और जिस तरह से हम अपने विचारों और कार्य दिनचर्या को व्यवस्थित करते हैं, हमारे स्वास्थ्य, उत्पादकता, वित्तीय सुरक्षा और खुशी पर भारी प्रभाव पड़ता है। 2006 में ड्यूक यूनिवर्सिटी के एक शोधकर्ता द्वारा प्रकाशित एक पेपर में पाया गया कि लोगों द्वारा प्रतिदिन की जाने वाली 40% से अधिक क्रियाएं वास्तविक निर्णय नहीं, बल्कि आदतें थीं। विलियम जेम्स अनगिनत अन्य लोगों की तरह अरस्तु से लेकर ओपरा तक ने अपना अधिकांश जीवन यह समझने की कोशिश में बिताया कि आदतें क्यों मौजूद हैं। लेकिन केवल पिछले दो दशकों में वैज्ञानिकों और विपणक ने वास्तव में यह समझना शुरू कर दिया है कि आदतें कैसे काम करती हैं, और इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि वे कैसे बदलते हैं। यह पुस्तक तीन भागों में विभाजित है। पहला खंड इस बात पर केंद्रित है कि व्यक्तिगत जीवन में आदतें कैसे उभरती हैं। ये आदत निर्माण के तंत्रिका विज्ञान की पड़ताल करता है। नई आदतों का निर्माण कैसे करें और पुरानी आदतों को कैसे बदलें, और उदाहरण के लिए कि एक विज्ञापन आदमी टूथब्रश को एक अस्पष्ट अभ्यास से एक राष्ट्रीय जुनून में धकेलता था। यह दिखाता है कि कैसे Procter Gamble ने उपभोक्ताओं के अभ्यस्त आग्रहों का लाभ उठाकर फ्रेज नाम के एक स्प्रे को अरबों डॉलर के व्यवसाय में बदल दिया। कैसे शराबी बेनामी सुधार के मूल में आदतों पर हमला करके रहता है व्यसन, और कैसे कोच टोनी डंगी ने सूक्ष्म ऑन-फील्ड संकेतों के लिए अपने खिलाड़ियों की स्वचालित प्रतिक्रियाओं पर ध्यान केंद्रित करके नेशनल फुटबॉल लीग में सबसे खराब टीम की किस्मत को उलट दिया। दूसरा भाग सफल कंपनियों और संगठनों की आदतों की जांच करता है। यह विवरण देता है कि कैसे पॉल ओ नील नाम के एक कार्यकारी ने ट्रेजरी सचिव बनने से पहले एक संघर्षरत एल्यूमीनियम निर्माता को एक कीस्टोन आदत पर ध्यान केंद्रित करके डॉव जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज में शीर्ष प्रदर्शनकर्ता के रूप में बनाया।
और कैसे स्टारबक्स ने एक हाई स्कूल ड्रॉपआउट को एक शीर्ष में बदल दिया अपनी इच्छाशक्ति को मजबूत करने के लिए डिज़ाइन की गई आदतों को स्थापित करके प्रबंधक। यह बताता है कि जब अस्पताल की संगठनात्मक आदतें गड़बड़ा जाती हैं तो सबसे प्रतिभाशाली सर्जन भी भयावह गलतियां क्यों कर सकते हैं। तीसरा भाग समाज की आदतों को देखता है। यह बताता है कि कैसे मार्टिन लूथर किंग जूनियर और नागरिक अधिकार आंदोलन, आंशिक रूप से मॉन्टगोमरी, अल्बामा की अंतर्निहित सामाजिक आदतों को बदलकर सफल हुए और इसी तरह के फोकस ने रिक वॉरेन नामक एक युवा पादरी को सैडलबैक में देश का सबसे बड़ा चर्च बनाने में मदद की। वैली, कैलिफोर्निया। अंत में, यह कांटेदार नैतिक प्रश्नों की पड़ताल करता है, जैसे कि क्या ब्रिटेन में एक हत्यारे को मुक्त होना चाहिए यदि वो यह तर्क दे सकता है कि उसकी आदतों ने उसे मारने के लिए प्रेरित किया। प्रत्येक अध्याय एक केंद्रीय तर्क के इर्द गिर्द घूमता है। आदतों को बदला जा सकता है, अगर हम समझते हैं कि वे कैसे काम करते हैं। यह पुस्तक सैकड़ों अकादमिक अध्ययनों, 300 से अधिक वैज्ञानिकों और अधिकारियों के साक्षात्कार और दर्जनों कंपनियों में किए गए शोध पर आधारित है। संसाधनों के एक सूचकांक के लिए कृपया पुस्तक के नोट्स और H T T P colon slash slash W W W dot thepowerofhabit dot com देखें। यह आदतों पर केंद्रित है क्योंकि वे तकनीकी रूप से परिभाषित हैं, वे विकल्प जो हम सभी जानबूझकर किसी बिंदु पर बनाते हैं और फिर सोचना बंद कर देते हैं के बारे में, लेकिन करना जारी रखें, अक्सर हर दिन। एक बिंदु पर हम सभी ने होशपूर्वक निर्णय लिया कि कार्यालय में आने पर कितना खाना चाहिए और क्या ध्यान देना चाहिए, कितनी बार पीना है या कब टहलना है। फिर हमने चुनाव करना बंद कर दिया और व्यवहार स्वचालित हो गया। यह हमारे तंत्रिका विज्ञान का एक स्वाभाविक परिणाम है और यह समझकर कि यह कैसे होता है, आप उन प्रतिमानों का पुनर्निर्माण किसी भी तरीके से कर सकते हैं। मैं आठ साल पहले बगदाद में एक अखबार के रिपोर्टर के रूप में मेरी पहली बार आदतों के विज्ञान में दिलचस्पी हुई। अमेरिकी सेना। यह मेरे साथ हुआ जैसा कि मैंने इसे कार्रवाई में देखा था। इतिहास में सबसे बड़े आदत निर्माण प्रयोगों में से एक है। बुनियादी प्रशिक्षण सैनिकों को आग के नीचे गोली मारने, सोचने और संवाद करने के लिए सावधानीपूर्वक तैयार की गई आदतों को सिखाता है।
युद्ध के मैदान में जारी किया गया प्रत्येक आदेश स्वचालन के बिंदु तक अभ्यास किए गए व्यवहारों पर आधारित होता है। पूरा संगठन ठिकानों के निर्माण, रणनीतिक प्राथमिकताओं को निर्धारित करने और हमलों का जवाब देने का निर्णय लेने के लिए अंतहीन पूर्वाभ्यास पर निर्भर करता है। युद्ध के उन शुरुआती दिनों में, जब विद्रोह फैल रहा था और मरने वालों की संख्या बढ़ रही थी, कमांडर उन आदतों की तलाश कर रहे थे जो वे सैनिकों और इराकियों के बीच पैदा कर सकें जो एक स्थायी शांति पैदा कर सकें। मैं लगभग दो महीने के लिए इराक में था जब मैंने सुना कि एक अधिकारी ने राजधानी के नब्बे मील दक्षिण में एक छोटे से शहर कुफा में आदत सुधार कार्यक्रम का संचालन किया। वो एक सेना प्रमुख था जिसने हाल के दंगों के वीडियो टेप का विश्लेषण किया था और एक पैटर्न की पहचान की थी। हिंसा आमतौर पर एक प्लाजा या अन्य खुली जगह में इराकियों की भीड़ इकट्ठा होने से पहले होती थी और कई घंटों के दौरान आकार में बढ़ रही थी। खाद्य विक्रेता, साथ ही दर्शक भी दिखाई देंगे। फिर कोई पत्थर या बोतल फेंक देता तो सारा नर्क टूट जाता। जब मेजर कुफा के मेयर से मिले तो उन्होंने एक अजीब अनुरोध किया। क्या वे खाद्य विक्रेताओं को प्लाजा से बाहर रख सकते हैं? जरूर, मेयर ने कहा। कुछ हफ्ते बाद मस्जिद अल कुफा या कूफा की महान मस्जिद के पास एक छोटी सी भीड़ जमा हो गई। दोपहर भर इसका आकार बढ़ता गया। कुछ लोग नाराज होकर नारे लगाने लगे। इराकी पुलिस ने परेशानी को भांपते हुए बेस को रेडियो किया और अमेरिकी सैनिकों को खड़े रहने के लिए कहा। शाम होते ही भीड़ बेचैन और भूखी होने लगी। लोगों ने प्लाजा में आमतौर पर भरने वाले कबाब बेचने वालों की तलाश की, लेकिन कोई नहीं मिला। दर्शक चले गए। जप करने वाले बेचैन हो उठे। रात आठ बजे तक सभी जा चुके थे। जब मैं कूफा के पास बेस का दौरा किया तो मैंने मेजर से बात की। आप अनिवार्य रूप से भीड़ की गतिशीलता के बारे में के संदर्भ में नहीं सोचेंगे आदतें, उसने मुझे बताया, लेकिन उन्होंने अपना पूरा करियर आदत बनाने के मनोविज्ञान में डूबने में बिताया था। बूट कैंप में उन्होंने अपने हथियार लोड करने, युद्ध क्षेत्र में सो जाने, युद्ध की अराजकता के बीच ध्यान बनाए रखने और थके हुए और अभिभूत होने पर निर्णय लेने की आदतों को अवशोषित कर लिया था। उन्होंने उन कक्षाओं में भाग लिया था जो उन्हें पैसे बचाने, हर दिन व्यायाम करने और बंकमेट्स के साथ संवाद करने की आदतें सिखाती थीं। जैसे जैसे वो आगे बढ़ता गया, उसने यह सुनिश्चित करने में संगठनात्मक आदतों के महत्व को सीखा कि अधीनस्थ लगातार अनुमति के बिना निर्णय ले सकते हैं।
और कैसे सही दिनचर्या ने उन लोगों के साथ काम करना आसान बना दिया जो वो सामान्य रूप से खड़े नहीं हो सकते थे। और अब, एक अचूक राष्ट्र निर्माता के रूप में, वो देख रहा था कि कैसे भीड़ और संस्कृतियां समान नियमों का पालन करती हैं। कुछ अर्थों में, उन्होंने कहा, एक समुदाय हजारों लोगों के बीच होने वाली आदतों का एक विशाल संग्रह था, जो इस बात पर निर्भर करता है कि वे कैसे प्रभावित होते हैं, जिसके परिणामस्वरूप हिंसा या शांति हो सकती है। खाद्य विक्रेताओं को हटाने के अलावा, उन्होंने निवासियों की आदतों को प्रभावित करने के लिए क्यूफा में दर्जनों विभिन्न प्रयोग शुरू किए थे। उनके आने के बाद से कोई दंगा नहीं हुआ था। मेजर ने मुझे बताया, सेना में मैंने जो सबसे महत्वपूर्ण चीज सीखी है, वो है आदतों को समझना। मैं दुनिया को कैसे देखता हूँ, इस बारे में सब कुछ बदल गया है। आप जल्दी सोना चाहते हैं और अच्छा महसूस करना चाहते हैं? अपने रात के समय के पैटर्न पर ध्यान दें और जब आप उठते हैं तो आप अपने आप क्या करते हैं। आप दौड़ना आसान बनाना चाहते हैं? इसे नियमित बनाने के लिए ट्रिगर बनाएं। मैं अपने बच्चों को इस सामान पर ड्रिल करता हूँ। मैं और मेरी पत्नी हमारी शादी के लिए आदत की योजनाएं लिखते हैं। कमांड मीटिंग्स में हम यही बात करते हैं। कूफा में एक भी व्यक्ति ने मुझे यह नहीं बताया होगा कि हम कबाब स्टैंड को हटाकर भीड़ को प्रभावित कर सकते हैं। लेकिन एक बार जब आप सब कुछ आदतों के एक समूह के रूप में देखते हैं, तो ऐसा लगता है कि किसी ने आपको एक टॉर्च और एक क्राउबार दिया है और आप काम पर लग सकते हैं। मेजर जॉर्जिया का एक छोटा आदमी था। वो लगातार एक कप में सूरजमुखी के बीज या तंबाकू चबा रहा था। उसने मुझे बताया कि सेना में प्रवेश करने से पहले उसका सबसे अच्छा करियर विकल्प टेलीफोन लाइनों की मरम्मत करना था, या संभवतः एक मेथफेटामाइन उद्यमी बनना, एक ऐसा रास्ता जिसे उसके हाई स्कूल के कुछ साथियों ने कम सफलता के लिए चुना था। अब उसने सबसे अधिक में से एक में 800 सैनिकों की देखरेख की पृथ्वी पर परिष्कृत लड़ाकू संगठन। मैं आपको बता रहा हूँ, अगर मेरे जैसा कोई हिक यह सामान सीख सकता है, तो कोई भी सीख सकता है। मैं अपने सैनिकों से हर समय कहता हूँ, अगर आपकी आदतें ठीक हो जाएं तो आप कुछ नहीं कर सकते। पिछले एक दशक में न्यूरोलॉजी और आदतों के मनोविज्ञान के बारे में हमारी समझ और हमारे जीवन।
समाज और संगठनों के भीतर जिस तरह से पैटर्न काम करते हैं, उनका विस्तार उन तरीकों से हुआ है जिनकी हम 50 साल पहले कल्पना नहीं कर सकते थे। अब हम जानते हैं कि आदतें क्यों उभरती हैं, वे कैसे बदलती हैं और उनके यांत्रिकी के पीछे का विज्ञान। हम जानते हैं कि उन्हें कैसे भागों में तोड़ना है और उन्हें हमारे विनिर्देशों के अनुसार पुनर्निर्माण करना है। हम समझते हैं कि कैसे लोगों को कम खाना चाहिए, अधिक व्यायाम करना चाहिए, अधिक कुशलता से काम करना चाहिए और स्वस्थ जीवन जीना चाहिए। एक आदत को बदलना ज़रूरी आसान या त्वरित नहीं है। यह हमेशा सरल नहीं होता है, लेकिन यह संभव है, और अब हम समझते हैं कि कैसे।